इसको महत्व देते हुए आप लोग इसके लिए अपना समय अमूल्य निकालें, ये मेरा आपसे निवेदन है।
तो अस्सी, अगर अस्सी प्रतिशत आपके शुभ चिंतक हैं तो हर समाज में बीस प्रतिशत आपके अशुभ चिंतक भी हर समाज में, हर जगह।
जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
पात्र थे लक्ष्मण इत्यादि बने हम, उनसे भी उन्होंने पूछा कि आप क्या करेंगे, तो उन्होंने भी कह दिया हम bhagwat करेंगे सुन के। तो उनका तो छाप दिया, पर मेरा ये छापा ही नहीं था उन्होंने।
बेटियों।
बेटियों की आवाज़ न दबी और न दब सकती है।
प्रचलित मामला है भगवान कन्हैया से, एक भगवान कन्हैया बजाते थे और आप भी बजाते हैं। अपनी तरफ से कोई संदेश देना चाहें आप जनता को, पब्लिक को, समाज को?
मैं तो संदेश यही देना चाहता हूँ कि हमारे जितने हमारे भारत के, हमारे समाज के, हमारे परिवार के, हमारे शास्त्री बंधु, हमारी माताएं बहनाएं अपने रास्ते पे चलकर अपने राष्ट्र की, अपने समाज की उन्नति करें और हमेशा ये देखें कि हमें जो अच्छे पथ की ओर ले जा रहा है उस पथ के, उस संदेश वाहक को, उसके आचरण को हम ग्रहण करें जो हमें अच्छे रास्ते पे ले जा रहा है। क्यों हम इधर उधर ढोंग पाखंड में उलझे?
बिल्कुल। गुरुजी, <clears throat> लोग बेटियों की आवाज़ को दबाने की कोशिश करते हैं, बोले कि तुम यहाँ से वहाँ नहीं जाओगे, वहाँ से यहाँ नहीं जाओगे। उन लोगों से क्या कहना है जो बेटियों को एक अ, कैद करके रखना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए क्या कहना चाहोगे आप बेटियों?
बेटियों की आवाज़ न दबी और न दब सकती है। चाहे सतयुग से ले जाओ, चाहे त्रेता को ले लो, चाहे द्वापर को ले लो, चाहे इस कलयुग में ले लो, उस गार्गी, अपाला, शारदा, माहिष्मती बड़ी बड़ी अच्छी योगियों पहले से विदुषी रही, जिन्होंने बड़े बड़े अच्छे समाज में अच्छे अच्छे कार्य किए, बड़े बड़े विद्वानों के वो गार्गी का और याज्ञवल्क्य जी का इतना विलक्षण, अ, शास्त्रार्थ हुआ।
जी।
मंडन मिश्र की पत्नी शारदा जी, उनका शंकराचार्य जी से बड़ा वो हुआ। वो जो जिसके अंदर प्रतिभा है उस प्रतिभा को कोई दबा नहीं सकता।
जी। जी। महाराज जी, हमारे Adhartv चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, मेरा प्यार भरा राधे राधे आपके सभी व्यूअर्स को।
महाराज जी, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा, जैसे कि आपने बताया तेईस वर्ष आपने ठाकुर जी की सेवा में दी, उससे पूर्व की ज़िंदगी जो अठारह वर्ष आपने व्यतीत की, उसके बारे में थोड़ा सा हम और आपके भक्त जानना चाहते हैं।
देखिए, मैं छः साल का था जब घर से वृंदावन आया था,
जी।
और तब से मैं, आप लोग जानते होंगे वृंदावन में आजकल तो थोड़ा सा वैसा भाव नहीं रहा है, पर उस समय रासलीला का बड़ा सुंदर भाव हुआ करता था।
जी। जी।
और उस समय रासलीला में रामकृष्ण की भूमिका निभाने वाले को साक्षात भगवान का ही स्वरूप माना जाता था।
जी।
तो मेरा ये संयोग ही था कि मैं बचपन से वृंदावन में आया और फिर रासलीला में रहा, रामलीला में रहा, रामकृष्ण के अभिनय किए और उस, उस लीला परिकर में हमें ये सब ठाकुर जी की कृपा से बोध भी होता रहा कि हमारे शास्त्र क्या कहते हैं, हमारी bhagwat क्या कहती है, हमारी रामायण क्या कहती है। एक्चुअली एक तो होता है bhagwat का बुक के थ्रू रीड करना, गुरुदेव के द्वारा उसका अध्ययन करना। एक होता है जीवांत उसको अभिनय के माध्यम से या दृष्टिगोचर, जब जब दृष्टि होती है उसको आप देखते हैं तो उसके माध्यम से उसको देख के आप उसको पूरे समझ लेना। और मुझे लगता है कि अक्षर की बजाय दृश्य बहुत जल्दी समझ में आता है। तो शायद मुझे मेरे ठाकुर जी ने वही इंगित किया, संकेत किया और वो मेरे लिए वही निर्धारित था कि मैं बचपन से वृंदावन जाऊं और वृंदावन में जाके इस कार्य को करूं। और शायद वो बहुत अच्छा हुआ कि आज मैं उसकी वजह से यहाँ हूँ।
आप एक बार रामचंद्र जी के रूप में राम बारात में आगरा में भी आए थे।
जी, ये बात है लगभग 96 या 97 की।
जी।
मुझे पर्टिकुलर वो सन याद नहीं है, लेकिन मैं एक बार राम बना हूँ यहाँ पे।
जी।
और मैंने उस समय एक वो interview के लिए, पेपर के लिए पत्रकार महोदय आए थे, तो उन्होंने मुझसे पूछा था आप इन फ्यूचर क्या करेंगे।
जी।
तो मेरे दिमाग में उस समय था कि मुझे कथा करनी है।
जी।
तो मैंने उनको बोला कि मैं bhagwat करूँगा। तो और किसी से जो और पात्र थे लक्ष्मण इत्यादि बने, उनसे भी उन्होंने पूछा कि आप क्या करेंगे, तो उन्होंने भी कह दिया हम bhagwat करेंगे सुन के।
जी।
तो उनका तो छाप दिया, पर मेरा ये छापा ही नहीं था उन्होंने कि मैं bhagwat करूँगा। और शायद ये सुनिश्चित था, उस समय ठाकुर जी ने कृपा की थी। तो राम जब बना तो मैंने आगरा की श्रद्धा को उस समय देखा था। आज भी मुझे वो दृश्य याद है, जिस तरीके से राम के पात्र की जिस तरीके से सेवा की जाती है आगरा में, एक तरीके से अपने आप को पूरा मिथिला समझ लिया जाता है और बड़ा आनंद के साथ उनका स्वागत होता है। लेकिन वो बहुत डिफ़िकल्ट भी होता है, इतना भारी। आजकल तो मुकुट हल्के कर दिए हैं, पहले उतने जब मैं आया था इतने हल्का नहीं था। वो बड़ा, मतलब जितनी मेरी हाइट थी शायद उससे थोड़ी बहुत ही कम हो रही होगी उसकी हाइट। वो बड़ा लंबा चौड़ा मुकुट था और वो कई घंटों का वो यात्रा थी। लेकिन वो राम जी की कृपा थी, भगवान की कृपा थी, वो सब बहुत अच्छा रहा था।
एक प्रतिभा और इनके अंदर छुपी हुई है बांसुरी की। आइए हम इनसे <laughs> जानते हैं कि किस तरीके की बांसुरी बजाते हैं। पब्लिक को अभी पता नहीं है कि मंजेश जी बांसुरी भी बजा लेते हैं। इनके हर रोम रोम में एक एक कला है छुपी हुई है जो पब्लिक को अभी नहीं पता है। तो सर, बांसुरी का काफ़ी प्रचलित मामला है भगवान कन्हैया से। एक भगवान कन्हैया बजाते थे और आप भी बजाते हैं बांसुरी, हमने सुना है। तो
देखो श्याम जी, मैं बांसुरी तो नहीं बजाता हूँ, मैंने प्रयास तो बहुत किया था, लेकिन फिर मैंने वो छोड़ दिया और इस इस लाइन में ही आ गया।
जी।
तो मैंने कि बांसुरी कौन यहाँ सुनता है, हारमोनियम सब लोग सुनते हैं, लेकिन मैं पहले करता था प्रयास बांसुरी बजाने का।
जी। जी। तो हमें वही छुटपन की आ, कहानी पता हुई तो हम बांसुरी साथ में लेके आए कि मंजेश जी से बांसुरी सुनवाएंगे, किस तरीके की बांसुरी बजाते हैं।
तो
तो सर प्लीज़, ये आ, भगवान कन्हैया जी की विरासत है और आप प्लीज़ लीजिए और थोड़ा सा पब्लिक जानना चाहती है, सुनना चाहती है।
अरे साहब जी,
आप बहुत पब्लिक के जहन में बैठे हुए हैं और पब्लिक देख रही है हमें, तो प्लीज़।
अब पता नहीं कब से तो बांसुरी पकड़ी नहीं है, आज आपने पकड़ाई आगे।
नहीं, फिर भी प्रयास।
मैं प्रयास मैं प्रयास कर रहा हूँ।
स्वामी जी, उस समय जब आप गायक बनने का दौर स्टार्ट हुआ था, उस समय कुछ अपमान भी मिले होंगे आपको, कोई दौर ऐसा रहा हो, कोई वाकया स्वामी जी ने जैसे बताया था, तो कोई अपमानक, कोई जनक, कोई बात हो ऐसी कोई?
जी, अपमानजनक बात ये थी उस समय, हम आपको बताएं, जब हम सन उन्नीस सौ उन्यासी में तो स्वामी जी से बिल्कुल जुड़ ही गए थे।
जी। जी।
उस समय जब हम लोग कहीं प्रोग्राम को जाया करते थे तो उस चीज़ की आप कल्पना नहीं कर सकते।
जी।
इतने अपमान सहे थे कि ज़मीन पर खड़े होकर प्रोग्राम दे रहे हैं, लेकिन लक्ष्य ऊंचा था।
लक्ष्य।
हमें ये नहीं दिखता था कि हमारे सामने जो बैठे हैं, हम उन्हें ये मानते थे कि ये पत्थर पर बैठे हुए हैं, हम जो कह रहे हैं सत्य, और ये सुनने वाले जो हैं एकदम, यानी लक्ष्य पर आगे बढ़ने के लिए जब श्रोता, वक्ता श्रोता से भयभीत हो जाएगा फिर आगे बढ़ नहीं सकता है।
जी बिल्कुल। जी जी।
तो अपमान तो इतने जिंदगी में सहे उस उन्यासी अस्सी के दशक में कि उन अपमानों से घबरा जाते तो हम लोग आज चैतन्य परिवार को इतना ऊंचा नहीं ले जा सकते थे।
जी। जी। राइट। कोई ऐसा वाकया रहा हो उस समय का, कोई एक याद हो कि फलानी जगह हमारा अपमान हुआ था, वो दौर कोई सर? <laughs>
नहीं, ऐसे तो छुटमुट चलते ही रहते थे। देखो, जब समाज में आप ये जानते हैं कि इस समाज में सौ आदमी आपको सुनने आ रहे हैं, तो अस्सी, अगर अस्सी प्रतिशत आपके शुभ चिंतक हैं तो हर समाज में बीस प्रतिशत आपके अशुभ चिंतक भी हर समाज में, हर जगह।
जी। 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 जी बिल्कुल बिल्कुल।
श्याम जी आज इस स्थिति पर पहुंच गए तो जो श्याम के कट विरोधी हैं वो हमेशा बुराई करते रहेंगे, तो हम उन बातों को नहीं कहना चाहेंगे, लेकिन अपमान तो हुए थे
जी। बिल्कुल। चलो ठीक। जी जी जी। स्वामी जी, मैं जानना चाहूँगा, आप इतने विख्यात होते हुए राजनीति में क्यों नहीं आए?
जी।
क्योंकि एक विधायक अगर अपने क्षेत्र में विधानसभा में अपना परिचय देने के लिए लाखों करोड़ों रुपए फूंक देता है, आपको तो ये उत्तर प्रदेश में डंका बजता है सर, फिर राजनीति में क्यों नहीं आए?
ये ऑफर हमें सपा परिवार से दिए गए कि आप स्वामी आधार जी किसी परिक्षेत्र का चयन करें, हम आपको लड़ाएंगे।
जी। जी।
लेकिन हमारा राजनीति में जाने का मन यूं नहीं हुआ कि जिस गद्दी पर आज हम बैठे हैं श्याम जी, इस गद्दी से ऊंची गद्दी विश्व में कोई है ही नहीं।
जी। जी। बिल्कुल।
राजनीति में आज हम सीएम बन सकते हैं, पीएम बन सकते हैं, राष्ट्रपति बन सकते हैं, लेकिन कथावाचक वही बन सकता है जिस पर ईश्वरी माँ सरस्वती की अनुकंपा है।
जी। जी। बिल्कुल। जी।
अगर विधायक आएंगे तो व्यास गद्दी को सिर झुकाकर नीचे बैठेंगे।
बिल्कुल।
तो इसलिए हमने कभी राजनीति में जाने का मन यूं नहीं किया।
जी।
ऑफर भी मिले कि पाँच साल तक जो लोग हमारे चरण स्पर्श करेंगे, पाँच साल बाद हम उनके सामने भिक्षुक बन के जाना पड़ेगा।
जी।
और प्रभु ने ये चीज़ जो हमें दी है, हम अपनी बुद्धि से कह रहे हैं, अन्य किसी वक्ता की बुद्धि से नहीं कह रहे हैं कि जो चीज़ ईश्वरी प्रेरणा से हमें मिली है, ये मेरी संज्ञान है, मेरी नॉलेज में, मेरी बुद्धि में विश्व की सर्वश्रेष्ठ गद्दी है।
नहीं। बिल्कुल। जी।
इसलिए हम त्याग करके कहाँ बैठे हैं।
जी जी। स्वामी जी से एक गाना सुनवाते हैं। स्टेज पे तो आपने देखा ही होगा, लेकिन अभी लाइव एक गाना सुनवाते हैं। स्वामी जी, आपका जो सबसे फेवरेट गाना रहा हो उसको थोड़ा सा गुनगुनाइए।
देखो, मैं एक बात बता दूंगा आपको, वैसे तो साज पे गाते हैं, वैसे तो हम नहीं गाते, लेकिन <clears throat> जो हम कह रहे हैं
जी जी जी। जी जी जी। जी।
वो सिर्फ प्राचीन गौरव के ऊपर ही हम बोलेंगे कि चरित्र और आचार तुम्हारा था मशहूर जमाने में, मगर आज भारत का गौरव लग रहे लोग मिटाने में।
जी। जी।
रामचंद्र और सीता जी का कितना सुंदर जीवन था, और तेरह साल संग संग सोए थे, कितना काबू में मन था। भैया भाभी की सेवा करने में तो खुशी लक्ष्मण था, और कठिन तपस्या करी उर्मिला नारन में तो क्या था। अरे चौदह साल तक दुख नहीं माना पति से अलग बिताने में, मगर आज भारत का गौरव लग रहे लोग मिटाने में। राम लक्ष्मण और सीता का कितना सुंदर जीवन था।
जी।
तेरह साल तक सीता और राम एक साथ सोए, एक साल को सीता गई लंका में लेकिन कितना काबू में मन था कि दोनों एक साथ सोते रहे, लेकिन ब्रह्मचर्य में दोनों ही खरे उतरे।
जी। जी।
दूसरी बात, रामायण लोग पढ़ते हैं, अखंड रामायण करते हैं, लेकिन रामायण का सही रास्ता लोगों के पास नहीं है।
जी। जी।
रामायण को पढ़ के देखो सत्कार तुम्हारा कैसा था, और नगर निगाह नीचे कर देखो सदाचार तुम्हारा कैसा था। सूपनखा से जाकर पूछो सदाचार तुम्हारा कैसा था, और सती सुलोचना कह देगी व्यवहार तुम्हारा कैसा था। परेशानी उसे हुई ना पति की लाश मंगाने में, मगर आज भारत का गौरव लग रहे लोग मिटाने में। ये सोचिए आप, हमें अपने रामायण से महाभारत से जीने का ढंग सीखना है।
जी।
इसलिए मैं ये कहूँगा कि आधार चैनल जो चल रहा है, इसको आप लोग बड़े ध्यान से सुनते हुए, जो जिसमें दिशा निर्देश तुमको दिया जा रहा है, क्योंकि जिनकी दिशा अच्छी होती है उनकी दशा अच्छी होती है, और जिनकी दिशा अच्छी नहीं होती उनकी दशा अच्छी नहीं होती है। ये आधार चैनल तुम्हें दिशा देगा, जिससे तुम्हारी दुनिया बदलेगी, जिससे तुम्हारा जीवन बदलेगा। इसलिए अधिक से अधिक इसको महत्व देते हुए आप लोग इसके लिए अपना समय अमूल्य निकालें, ये मेरा आपसे निवेदन है।